जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ माता काली का एक ऐसा मंत्र जो आपकी हर तरफ से, हर चीज़ से रक्षा करता है। जो मंत्र देने जा रही हूँ वो सिद्ध सवार मंत्र है। यदि कोई व्यक्ति इस मंत्र को तीन बार बोलेगा तो उसकी हमेशा हर चीज़ से रक्षा होएगी। मैं ये नहीं कहती कि भूत प्रेत से ही आपकी रक्षा होएगी और किसी चीज़ से नहीं होगी। मतलब जैसे आपके साथ आपके आने वाले समय में कल को कुछ आपके साथ गलत होता है, ठीक है, तो उस चीज़ से आपकी रक्षा होएगी। या आपके घर में किसी की भी तंत्र मंत्र जादू टोने से मृत्यु होने वाली होगी, जैसे मृत्यु के लिए नेगेटिव शक्तियों को भेजा जाता है आपके घर में, तो किसी की मृत्यु होने वाली होगी तो आपकी इस मंत्र से रक्षा होगी, उस व्यक्ति की मृत्यु होते होते टल जाएगी इस मंत्र के जरिए से। तो आज जो मैं आप लोगों को मंत्र देने जा रही हूँ, पहली बात ये रक्षा मंत्र है, ठीक है। दूसरी ओर कभी भी अगर आपको माता काली को बुलाना हो या उनसे कुछ पूछना हो तो आप इस मंत्र के ज़रिए से पूछ सकते हैं। ये दो चीज़ में कार्य करता है। तो ये जो मंत्र है थोड़ा बड़ा है लेकिन बहुत ज़्यादा पावरफुल मंत्र है। जब आप इस मंत्र को पहली बार और तीन बार बोलेंगे तो आपको खुद ही अपने आप इसका चमत्कार दिख जाएगा कि ये मंत्र कैसा है और कैसा नहीं। मैं आज इस वीडियो में आपको सभी माता काली के भक्तों को मंत्र देने जो जा रही हूँ, बहुत अच्छा मंत्र है और बहुत ही ज़्यादा पावरफुल मंत्र है। यदि किसी भी व्यक्ति को अपनी या अपने घर परिवार की या फिर किसी बाहर वाले व्यक्ति की स्वयं हर चीज़ से, हर संकटों से रक्षा करवानी हो तो भाई कहने का मतलब ये है कि पूजा पाठ के समय इस मंत्र का जाप ज़रूर करो। अगर पूजा पाठ के समय आप और कोई मंत्र का जाप करते हैं तो ये जो मंत्र है ये सिद्ध है, इसको सिद्ध करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो आप तीन बार इस मंत्र को बोल सकते हो पूजा पाठ के समय। जैसे ही आप इस मंत्र को तीन बार बोलोगे तो आपके ऊपर कितनी भी बड़ी अनहोनी मतलब होनी होने वाली हो तो वो भी टल जाती है जब ये मंत्र अपना प्रभाव दिखाता है। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ ही बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, ये मंत्र दो चीज़ में कार्य करता है। पहली चीज़, जब माता काली को बुलाना हो, उनसे कुछ पूछना हो, तब आप इस मंत्र से पूछ सकते हो। दूसरी चीज़, आपकी इस मंत्र को जपने से सदैव रक्षा होती है हर चीज़ से, ठीक है। तो मंत्र मैं आपको सामने स्क्रीन पे दिखाऊंगी, आप उस मंत्र को देखना, उसे एक नोटबुक में नोट कर लेना अच्छे से, फिर उसको याद करके अच्छी तरह से फिर आपको इस मंत्र को जपना है। और जब पहले दिन आप इस मंत्र को जपेंगे तो आपको अमावस के दिन जपना है 21 बार, ठीक है। अमावस के दिन 21 बार जपना है और इसकी स्टार्टिंग मंत्र की आपको अमावस वाले दिन से ही करनी है, और दिन से आप नहीं कर सकते हैं। अमावस जिस दिन अमावस होगी उस दिन आप इस मंत्र को पहले से याद करके रखो, फिर उसके बाद आपको 21 बार इस मंत्र को अमावस वाले दिन जपना है। जैसे ही आप अमावस वाले दिन 21 बार इस मंत्र को जपेंगे तो ये अपना कार्य आपको तभी से दिखाने लग जाएगा। फिर आगे नेक्स्ट टाइम जब आप पूजा पाठ करेंगे तो आपको सिर्फ 3 बार ही इस मंत्र को बोलना हो करेगा पूजा पाठ के समय। तो पहले आप लोग मंत्र देख लो, फिर मैं आपको आगे बताती हूँ करना आपको क्या है। काली काली बोल मन काली, माय लेत नाम काली, शत्रु मोर काला होत बाद, सांप भूत प्रेत आरु दक्ष दानव को बाधा न डर पंथ में नहीं दिखाए। अक्षर कामरू कामाख्या हाड़ी दासी चंडी की दुहाई, ठीक है। मंत्र तो आपको सामने खुद ही स्क्रीन पे दिख रहा है, अगर मेरे बोलने से भी आपकी समझ में नहीं आ रहा है तो आपको स्क्रीन पे सामने दिख ही रहा है। अब आप इस मंत्र को नोट करो, फिर उसके बाद इसका प्रयोग करो और खुद देखो माता महाकाली का चमत्कार कैसे आपको दिखने लगेगा। और जब आप इस मंत्र का प्रयोग करेंगे, मतलब अमावस वाले दिन जब आप इसको 21 बार बोलेंगे, तो अपने हाथ में चुटकी भर आपको काले तिल लेके जब इस मंत्र को बोलना है, और काले तिल जब आप अपने हाथ में मुट्ठी में बंद करेंगे और इस मंत्र को 21 बार बोलेंगे, जैसे ही आप बोलेंगे तो वो काले तिल आपको थोड़े थोड़े अपने घर में डाल देनी है। जो आपके घर के चार कोने होते हैं ना, जैसे कितने भी आपके घर में कमरे हैं, उन सभी कमरों में थोड़े थोड़े से चुटकी भर के, जैसे आपने काले तिल लिए हैं उसमें से थोड़े थोड़े से एक एक दो दो तीन तीन पूरे घर में आपको फैला देने हैं, ठीक है। इस तरह से ये मंत्र हर तरह से आपकी रक्षा करता है। दूसरी ओर माता काली को आपके घर में विराजमान करता है। जब माँ काली आपके घर आती है तो आपको भी दिखने लगती है, आपसे बात भी करने लगती है। चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर कुछ पूछना है कमेंट करके पूछ सकते हैं। जय माता की, ओम नमः शिवाय। माता काली आपकी मनोकामना पूरी करें।